24 साल के नौजवान हैं और इनकी एक श्रेष्ठ हथेली है। इसे मैंने टाइटल भी दिया है स्मार्ट हैंड, क्योंकि ये अभी हम आगे देखेंगे वीडियो में कि किस प्रकार इस हाथ में बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। तो सबसे पहले जो सबसे अच्छे योग बने हैं इन हाथ में, इस ये जो हथेली है गुलाबी है, धन आकर्षण करने वाली हथेली है। उंगलियों की लंबाई भी बहुत अच्छी बनी हुई है। अगर हम हथेली के अनुपात में बात करें तो ऐसी लंबी उंगलियां कला बढ़ा देती है और जो उनकी कनिष्ठा उंगली है इसकी लंबाई भी सूर्य की उंगली तक जा रही है। बड़ा इजी सफलता मिल जाती है ऐसे लोगों को। और भी इसके अंदर अच्छे योग हैं, वो भी हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी बिजनेस लाइन है और यहाँ पर एक पूरा बड़ा मेजर ट्रायंगल बन रहा है। तो धन का तो अंबार ये लगेगा ही, और अपनी बुद्धि से, अपनी श्रेष्ठता से, अपनी वाणी के द्वारा यहाँ पर देखिए बुध के पर्वत पर इस प्रकार ये जो खड़ी लाइनें हैं इंगित करती है। वाणी की शक्ति से ऐसे लोग धन बना लेते हैं। जब भी हमारी हार्ट लाइन और माइंड लाइन के बीच में बहुत सारा बड़ा गैप दिखता है तो ऐसे लोगों का डिसीजन बहुत अच्छा होता है। अपने बुद्धि बल से ये धनवान बन जाते हैं। इनके डिसीजंस बहुत अच्छे होते हैं। शनि का पर्वत देखिए, इस प्रकार यहाँ पर खड़ी लाइनें भी दिख रही है। देखिए ये एक लाइन और यहाँ पर भी दो लाइन है। तो शनि पर्वत पर इस प्रकार अगर खड़ी लाइन होती है, व्यक्ति मल्टी सोर्सेज से धन कमाता है। एक से ज़्यादा इनके पास में स्रोत होते हैं। जो इनकी प्राइमरी लाइंस है उसकी भी जो स्थितियां हैं वो अच्छी हैं, लेकिन इनकी हार्ट लाइन में थोड़ा सा यहाँ पर बहुत सारे आइलैंड्स बन रहे हैं, तो इसे हम वीक हार्ट लाइन ही कहेंगे। माइंड लाइन इनकी बहुत अच्छी है। इस प्रकार हल्की सी झुकी हुई चंद्रमा को देखती हुई कल्पनाशीलता ये सब बढ़ा देती है और हमारे हाथ में धन की जो तरलता है वो भी अच्छी हो जाती है। माइंड लाइन जब स्ट्रांग होती है तो जीवन जीना आसान हो जाता है। तो ये तो इनके हाथ में है। अब यदि हम लाइफ लाइन की बात करें तो इसमें कुछ इश्यूज़ हैं। पहले तो बचपन इनका संघर्ष में गुजरा है, क्योंकि माइंड लाइन और लाइफ लाइन दोनों आगे से मिल के चल रही है। इस प्रकार जब मिल के चलती है तो ये जीवन का, बचपन का संघर्ष भी दिखाती है। इनकी जो ग्रोथ लाइन है, देखिए यहाँ पर अच्छी ग्रोथ लाइन बनी है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी चीज़ें कट गई हैं। यहाँ से देखिए मंगल का पर्वत है ये, और इस प्रकार यदि इस पर डबल लाइन, ये मोटी लाइन, ये राहु की लाइन है, ये खतरनाक लाइन होती है। देखिए डबल होके निकली है ये, और ये शनि पर्वत की तरफ बढ़ती है। सूर्य पर्वत, ये इनका जो ठिकाना होता है शनि का पर्वत और सूर्य का पर्वत, इसको ये विच्छेदन करती हैं यहाँ पर आके हमारे योगों का। अब देखिए ये लाइन जब चलती है तो इससे हमें सावधान होना चाहिए। हमारे लग्न शगुन इसका नाश करने वाली हमारी जो बदकिस्मती है उसका ताला खोलने वाली ये लाइन होती है। जब ये लाइन बढ़ती है आगे तो देखिए यहाँ पर शनि का पर्वत वक्री हो गया है। मैं नई पिक्चर पर एक बार पुनः समझाता हूँ। शनि के पर्वत पर हार्ट लाइन पहुँच रही है और थोड़ा सा गुरु को टच भी कर रही है। यहाँ पर देखिए, ये है शनि का पर्वत, यहाँ से निकली है हार्ट लाइन और आगे जाके एक विष्णु सिंबल का भी निर्माण कर रही है। तो ऐसे लोग ऑनेस्ट होते हैं और अपनी ईमानदारी से धन कमाते हैं। ऐसे लोगों को कभी बेईमानी का पैसा नहीं रखना चाहिए। जो इनकी लक की है, चौबीस इनका, चौबीस इनकी उम्र है और लक की जो इन्होंने बात करी है, तो देखिए यहाँ से लक लाइन को अगर हम बहुत गौर से देखें तो इस तरह से लक लाइन चलती है इनकी। फिर यहाँ पर थोड़ा सा हटके चलती है और फिर यहाँ से भी हटके चलती है। लक लाइन जब भी चंद्रमा के पर्वत से निकलती है तो दूरस्थ स्थानों से हमें ये लाभ दिलाती है। बर्थ प्लेस हमें छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ता है और ऑपोजिट सेक्स से भी हमें लाभ दिलाती है। इनकी जो अभी वर्तमान में जो परेशानियाँ हैं, इसका एक कारण ये है कि लक लाइन यहाँ से यहाँ तक ख़त्म हो गई है। थोड़ा सा मैं फोकस करके दिखाता हूँ। देखिए आप केवल इम्प्रेशन दिख रहा है, इस प्रकार लक लाइन यहाँ तक कट गई है और फिर ये 26 और 27 से होकर चलती है और फिर 35 के बाद में थोड़ा सा अलग हटके थोड़ा सा अलग हटके चलती है। ये बताती है कि 35 के बाद में यहाँ पर चेंज ऑफ बिजनेस होगा। अब जो इनका खास सवाल है वो ये है कि क्या मुझे सरकारी नौकरी मिलेगी? हाथ में नहीं दिख रहा सरकारी नौकरी, क्योंकि सूर्य के पर्वत पर एक सूर्य रेखा होनी ही चाहिए और अच्छी सरकारी नौकरी क्लास वन की यदि बात करें तो इस प्रकार की रेखा होनी चाहिए, ये लक लाइन होनी चाहिए जो शनि के पर्वत को टच करते हुए सूर्य की तरफ मुड़ जाए या सीधे माफ़ कीजिए, ये गुरु के पर्वत की तरफ मुड़ जाए इस प्रकार, या सीधे गुरु के पर्वत पर पहुँच जाए तो ये सरकारी जॉब दिलाती है। तो ना इनके पास में ये लाइन है और ना ये सूर्य की लाइन है। तो इसीलिए गवर्नमेंट जॉब की जहाँ तक बात है, इनका कहना है कि क्या 25 साल तक मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा, हाथ में नहीं दिख रहा है। दूसरा सवाल है कि इनकी लव लाइफ किस प्रकार रहेगी। हार्ट लाइन में जब भी गड़बड़ होती है तो ये हमको हमारी लव लाइफ जो है ये गड़बड़ कर देती है। लव में हमें धोखे मिल सकते हैं। और फिर शनि यहाँ से वक्री पहले ही हैं। शनि का पर्वत जब भी वक्री होता है तो ये भी हमारी लव लाइफ छीन लेता है, फाइनेंस को छीन लेता है। ये लाइन बढ़ चुकी है। यदि ये लाइन यहाँ तक आ जाती है, इस लाइन तक, तब ये बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। वक्री लाइन बहुत तगड़ी है इनके शनि पर्वत पर, और आप देख लीजिए कि यहाँ से ये काली भी हो गई है। तो अभी शनि का पर्वत बिगड़ना चालू हो रहा है। एक अच्छा समय है जब यह हाथ मेरे पास में आ गया है तो उपाय हो जाएगा। और जब भी शनि का पर्वत जब भी बिगड़ता है तो ऊपर वाला पूर्वा आप देखेंगे ये पहले ही खुल जाता है। हमको इस पोरवे का बहुत ख्याल रखना चाहिए। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, बीच वाली उंगली जो है ये संपत्ति की उंगली होती है। टेढ़ी ना होना चाहिए, ना इस तरफ झुकी हो ना सूर्य की तरफ झुकी हो। यदि सीधी खड़ी होती है तो व्यक्ति अपनी योजनाओं से धन बना लेता है। और हर जातक की ये जिम्मेदारी है कि ऊपर वाला पोरवा यदि खुल गया, काला हो गया, तिल आ गया, जाला बन गया, तो ज़रूर ज्योतिष के पास पहुँच जाए और उससे इलाज करवा ले, क्योंकि ये चीज़ें हमारी जीवन को नष्ट कर देती है, पूरा नाश कर देती है, जिसे हम सत्यानाश कहते हैं। ये सत्यानाश होने का आरंभ होता है। इस प्रकार की डबल लाइन चलेगी, फिर उसके बाद ये वक्री होंगे, फिर उसके बाद चंद्रमा गड़बड़ होंगे, हमारी लक लाइन टूटेगी, संघर्ष बढ़ जाएगा जीवन में। किसी चीज़, कोई चीज़ जो है जिससे आसानी से प्राप्त किया जा सकता है उसमें अथक श्रम लगेगा। और जब व्यक्ति बहुत देर तक बहुत सारा श्रम करता है और जब उत्पत्ति नहीं हो पाती है, व्यक्ति फ्रस्ट्रेट हो जाता है। कारण इनके हाथ में एक जो नेगेटिव है, ये इस तरह की मंगल रेखा, ये बहुत खतरनाक होती है, डेंजरस है। ये आगे बढ़ के राहु रेखा में तब्दील होती है और शनि और सूर्य पर्वत को खराब करती है। यहाँ पर देखिए, इनकी मंगल लाइन भी है, बनी है, सपोर्ट सिस्टम इनका अच्छा है, लेकिन बहुत वीक हो गई है। यदि ये चाहते हैं कि जीवन में लोग इनसे अच्छे लोग जुड़े, इस लाइन को मजबूत करिए और ये लाइन ऊपर तक जाकर हमारी लाइफ लाइन में भी मिल गई है, तो इसे ही हम अंगारक दोष कहते हैं। जब ऐसा भयंकर दोष लगता है हाथ में, तभी इतनी मोटी डबल लाइन आगे बढ़ती है। तो ये एक खतरनाक स्थिति है। तो इनका लव लाइफ भी हो गया। अब इन्होंने धन का पूछा है, तो धन तो मैंने डिफाइन कर ही दिया कि धन इनको 26 साल से बहुत अच्छा मिलने लगेगा। इनका जो मणिबंध है वो, वो ये बता रहा है कि व्यक्तित्व बहुत अच्छा है। अब मैं इनको एक ज्योतिषीय सलाह देना चाहता हूँ कि इस हाथ में सरकारी नौकरी नहीं है, और मेरा इनसे कहना है कि सरकारी नौकरी के पीछे भागना यानी अपना समय ख़राब करना है। उतनी देर में आप अपनी बिजनेस और मेहनत से अपनी मिल्कियत बना सकते हैं। ये बहुत स्ट्रांग लाइन है ये, और इसी लाइन को हम हेल्थ लाइन भी कहते हैं। इसी लाइन से हम प्रॉपर्टी भी बना लेते हैं। और जिस प्रकार लाइन बनी है ये बहुत जीवन को आसान कर देगी। व्यापारिक बुद्धि और बिजनेस का कौशल इनके पास बहुत अच्छा है। ये उंगली भी लंबी है और जब भी इस उंगली, ये कनिष्ठा उंगली है, इसके ऊपर इस प्रकार यदि ये बहुत कम पाया जाता है, इस प्रकार लाइन होती है, वर्टिकल लाइन। नॉर्मली आप देखेंगे आपको इस पोरवे पे मिल जाएगी, इस पोरवे पे मिल जाएगी, लेकिन ऊपर वाले पोरवे पे ये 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 एक दुर्लभ साइन है। इस प्रकार का साइन यदि हाथ में जनरेट हो रहा है, कनिष्ठा उंगली पर ऊपर के पोरवे में लंबी रेखाएं बन रही है, व्यक्ति अपनी योजनाओं से धन कमा लेता है। बहुत श्रेष्ठ व्यापारिक बुद्धि होती है ऐसे लोगों की, और ऐसे लोग तो ब्रांड बना के काम करते हैं। गुरु का पर्वत ज़रूर थोड़ा सा पिचक गया है, क्योंकि जब इस प्रकार ये जो लाइन चलती है शनि पर्वत को ख़राब करने और सूर्य पर्वत को, तो गुरु गुरु पर्वत को ये पहले ही लपेटे लेती है। कंफर्ट लाइन की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ हम कंफर्ट लाइन होती है, बहुत छोटी सी है, लेकिन ये इस प्रकार बनी है। और यहाँ पर देखिए ये नीचे से यहाँ से डबल हो गई है और फिर आगे से भी डबल खुल गई है। तो ये लाइन कंफर्ट की लाइन होती है। अभी इनके जीवन में कंफर्ट नहीं है। इनका मणिबंध श्रेष्ठ है। मैरिज इनकी अरेंज होगी और काफ़ी लेट में जा रही है इनकी मैरिज, थर्टी प्लस में जाकर इनकी मैरिज संभावित है। तो इनको सरकारी नौकरी का की जो तृष्णा है वो छोड़ना चाहिए। लव लाइफ कैसी होगी ये भी इनको छोड़ना चाहिए, सब भगवान पे छोड़ना चाहिए। और शनि और ख़ास जिस वक्री लाइन का मैं एक बार फिर से दिखा दूं, इस प्रकार ये जो वक्री लाइन है इसका इलाज इनको करना चाहिए और ये जो अंगारक दोष लग रहा है इसे भी सॉल्व कर लेना चाहिए। इसके बाद में इनका जीवन स्मूथ है। लाइफ लाइन पर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी, लेकिन यहाँ पर समय समय पर इंटरमिटेंटली इनको ग्रोथ भी मिलती जाएगी। ये जो खड़ी लाइनें हैं ये ग्रोथ दिखाती है। लाइफ लाइन देखिए नीचे जाके बाइफरकेट हो रही है तो बुढ़ापा बहुत फाइन कर देती है। तो इनको जो चिंता है सरकारी नौकरी की, मैं जो कह रहा था ज्योतिष सलाह में, जो इनको सरकारी नौकरी की अपेक्षा ये जो कर रहे हैं उसका भूत उतार देना चाहिए दिमाग से। बहुत सक्सेस है बिजनेस में, बिजनेस करिए, धन कमाइए और अपने जीवन में संपन्नता लाइए। और ज़रूरी नहीं है कि प्रेम विवाह ही होना चाहिए जीवन में, क्योंकि विवाह विवाह के बाद भी प्रेम हो सकता है और ऐसा होता है, ऐसा ज़्यादा होता है। और यही हमारी भारत भारत में संस्कृति हमें यही सिखाया जाता है। तो प्रेम विवाह के पूर्व भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है। इनको अपने बिजनेस पे ध्यान देना चाहिए, बिजनेस ग्रोथ बहुत अच्छी है। श्री श्री गणेश करें, Palm Blog को सब्सक्राइब।